हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नोलेज हब दोस्तों, आज हम जानेंगे सहद के कुछ गरेलू उपायों के बारे में सक्कर से पाचन अंग खराब होते हैं, पेट में वायू पैदा होती हैं लेकिन सहद वायू बनने से रोकता है ये मानसिक और सारी दिक सक्ति को बढ़ाता है आप सारे काम काच करने के बाद, रात को या जब भी थकावट हो तो दो चमत सहद, आदे गिलास गर्म पानी में निम्बू का रस निचोड़ कर पी ले सारी थकावट दूर हो जाएगी और पुना ताजगी महसूस होगी आदे सीर के दर्द में सहद का उप्योग कभी कभी अचानक आदे सीर में तेज दर्द हो जाता है रोगी दर्द में उल्टी तक करता है उल्टी होने पर दर्द तुरंद ही बंद हो जाता है ये दर्द बार-बार होता रहता है नित्य बोजन के समय दो चमच सहद लेते रहने से ये दर्द बंद हो जाएगा सरदी या कमजोरी के कारण जब हरदे की दर्ड़कन अधिक हो जाए दिल बेटना आदी कोई कश्ट हो तो सहद की एक चमच गर्म पानी में डाल कर पिये एक चमच सहद प्रती दिल लेने से हरदे मजबूत रहता है आग से जले हुए अंगों पर सहद का लेप करने से जलन कम होती है गाव होने पर भी जब तक ठीक न हो सहद लगाते रहें गाव ठीक होने पर जले हुए के सफेद दाग बने रहते हैं इस पर सहद लगा कर पट्टी बानते रहने से दाग मिट जाता है सहद खासी में आराम देता है 12 ग्राम सहद दिन में तीन बार सेवन करने से कफ निकल जाता है खासी ठीक हो जाती है सहद के प्रियोग से सक्ती, स्पूर्ती और स्नायू को सक्ती मिलती है सर्दी, खासी, बुखार होने पर एक चम्मच सहद में 14 चम्मच पीसी हुई, पीपल मिलाकर नित्य तीन बार खाएं इसे सर्दी, खासी और ज्वर ठीक हो जाएंगे चर्म रोगों में सहद का उप्योग आटा और सहद को मिलाकर लेही बना लें इसको कपड़े के टुकड़े पर लगाकर फुंचियों पर लगाएं कोई भी चर्म रोग हो तो सहद की पट्टी बानने से आराम होता है दाद, खाज, फोड़े आदी चर्म रोगों में 40 ग्राम सहद, 300 ग्राम पानी में मिलाकर प्राता है कुछ माइने पीने से हरक्त शाफ होकर लब होता है सहद द्वचा को कोमल बनाता है सहद में पानी मिलाकर पीने से अनेक चर्म रोग जैसे खुजली, सरीर पर हलके दाग, फोड़े फुन्सी, मुहां से आदी ठीक हो जाता है दमा के इलाज में सहद का उप्योग, दुर्बल व्यक्ती जिनके फेपड़े सलेसमा से भरे रहते हैं और सांस लेना कठीन होता है, उनको दो चमच प्याज का रस या एक चमच प्याज को कूट कूट कर गुद्दा बनाकर इसे दो चमच सहद में मिलाकर देना एक पुराना मुस्का है दमा और फेपड़े के रोग सहद का सेवन करने से दूर होता है सहद फेपड़ों को बल देता है, खासी, गले की खुषकी तदा स्नायू कष्ट दूर करता है और के फ्रेंट्स, थैंक्स पूर वाचिंग दिस वीडियो